दोस्तो स्वाद करता हूं में आपका मेरी यूट्यूब चनल बिंगर्श्टून में आज की वीडियो में हम देखने वाले लोह पूरुस भाई सर्दाव वल्लब भाई पटेल की जीवनी तो चलिए सूरू करते हैं लोह पूरुस सर्दार पटेल का जंग 31 अक्टूबर सन 1875 को गुजरात प्रांत के करमसद नामक गाउं में हुआ था इनके पिता का नाम जेवर भाई पटेल था अपने उग्र सुभाव के कारण सर्दार पटेल अपने शिक्षा पूरी नहीं कर सके 18 वर्ष की आयू में इनका विवाह हो गया बाद में उन्होंने वकालत प्रतम शेरिनी में पास की फिर पटेल 1913 को भारत लोटे और एहमदा बाद में वकालत करने लगे बाद में वे कांग्रेस के संयोजक मंतरी बने गांधी जी को सर्दार पटेल की शमता पर पूर्ण विश्वास था और वे पटेल जी की सलाह लिये बिना कोई काम नहीं करते थे सर्दार पटेल किसानों के लिए बहुत लड़े उन्होंने गोशना की कि कोई भी सरकार को टैक्स ना दे अंग्रेजों ने इस आंदोलन को कुचलने का बहुत प्रियास किया पर उनकी सर्दार पटेल के आगे एक ना चली इस सफल आंदोलन से सर्दार पटेल लोगों में बहुत लोगप्रिय हो गए और जन्ता ने उनको सर्दार पटेल बना दिया 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद हुआ सर्दार पटेल भारत के पहले ग्रह मंत्री बने अंग्रेज लगभग 700 रियासतों को उनकी इच्छा पर छोड़कर चले गए बहुत सी रियासतें पाकिस्तान से मिलना चाहती थी लेकिन इस सासी वीर ने अपनी कुछ साग्र बुद्धी से सब रियासतों को भारत में मिला दिया और अखंड भारत का निर्मान किया इसके लिए पटेल जी को लोपुरुस की उपाधी मिली 1950 में इस महान पुरुस की मृत्यू हो गई और लोह पुरुस सरदार वल्लब भाई पटेल इतिहास में हमेशा अमर हो गए तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी निबंद सरदार वल्लब भाई पटेल पे आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं ले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू धन्यवाद